सबसे अच्छा और सबसे सस्ता कपड़ा लेना हो तो भागलपूर में कपड़े का सबसे बड़ा मौल नागरमल खुल चुका है पूजा का सीचन चल रहा है और लोग कोरोना काल से निकल कर खरीदारी करने बाजार की और रुख कर रहे हैं खास कर दुर्गा पुजा में लोग पहले कपड़े खरीद लेना चाहते हैं तो भागलपूर के लोगों के लिए खुस खबरी है कि पटना राची जमसेदपूर जैसे बड़े सहर के बाद अब भागलपूर में कपड़े का सबसे बड़ा मौल नागरमल का उदघाटन हो कि हमारे मौल की सबसे बड़ी खास्यत है वाजिब कीमत जो एक बार दूर गाउं से भी पैसे खर्च करके यहां आए तो लोगों को लगे कि कम पैसे में उन्हें अच्छी क्वालिटी का कपड़ा मिल गया है साथ ही कपड़ों की पूरी रेंज उपलब्द है यहां आने के बाद आपको कपड़े के लिए कही और जाने की जरुरत नहीं होगी अगर कोई कमी है तो मैं इसको अच्छे से सुधार कर पाऊं और यहां के भागलपूर की जंता को ज्यादा ज्यादा अपना सर्वीज दे सकूँ ताकि खूस होके और एक अच्छी फैसलिटी दे सकूँ जो यहां पर नहीं मिल पाती है और सबों का सहयोग मुझे चाहिए अब मेरे को आरा पतना जमसेतपूर सभी जगा के मुझभरपूर सभी जगो के लोगों ने में को अपार संदेज देज वहां किया है वेसी तरफ बिहार के सभी वास्यों का सहयोग हमारे साथ है भागलपूर के जंता से मैंसा ही सहयोग को एमीद करता ह। मुझे पूर फिर भी कोई कमी है तो उसको दिरे-दरे सुधार किया जाएगा। आज दुर्गापूजा के पहली पूजा के सुब अवसर पर सभी समस देशवाशियों को दुर्गापूजा की धेरो शुब कामनाय बधाई और साती सात भागलपूर सहर के तमाम लोगों को बधाई शुब कामनाय और हम धन्यवाद करते हैं हिर्दै से हमारे बड़े भाई उमेश भाईया का आलोग भाईया का जो आरा पटना और अलग टाटा अलग अलग जगाओं पर अपने प्रतिष्ठान को बड़े अस्तर पर खोल कर एकी छत के नीचे कपड़े के मामले में लोगों को कहीं और भटकना नहीं पड़े ये प्रियास इनका हमेशा रहा है और हम लोग सोभाग साली हैं कि भागलपूर शहर में दो साल लॉगडाउन देखने के बाद बजार कहीं न कहीं और हर वैक्ति कहीं न कहीं बेरोजगारी की मार जेल रहता और कहीं न कहीं वेपार भी जो मंदा था तो वैसी परिस्तिती में एक बड़ा प्रतिस्थान खोल कर एक कपड़े के रेंज में कम्प्लीट मॉल खोल कर ना किवल इन्हों ने भागलपूर के हजारों लोगों को रोजगार देने का काम किया साथ ही साथ जो बॉंबे दिल्ली पटना हम लोग सोचते थे कि कपड़ा खरीतना बड़ी शॉपिंग करनी है तो हम लोगों को पटना दिल्ली और बॉंबे जाना होगा वो तमाम चीजें इन्हों ने आज भागलपूर में उपलवद कराने का काम किया इसके लिए हम पूर साथ के प्रयास से मुझे पूरा विश्वास है कि ना केवल एक बहतर रिस्पॉंस इनको मिलेगा साती साथ सहरवासियों को आपने अराम देने का भी काम किया एक अच्छा विकल्प देने का भी काम किया इसके लिए धन्यवाद